मद्रप्रदेश के शाजापुर से मानफता को शर्मसार करने का मामला सामने आया है जहां एक 80 साल के बुजर्ग के पास इलाज के पैसे ना होने पर उसे पलंग से बांद दिया और इंसानियत को शर्मसार कर दिया जैसे ही बात मेडिया कर्मी को पता चली तो साशन प्रसाशन में हर काम मच किया है वहीं इस मामले की गंभीरता को देखते हुए मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चाहान ने भी आरूपियों की खिलाफ करी कारेवाही की बात कही है शाजापुर के सिक्टी हॉस्पिटल में इलाज कराने गए बुजर्ग की बेटी का आरूप है कि डॉक्टरों ने पांच दिन तक मरीज का इलाज किया इस दोरान दो बार उन्होंने इलाज के खर्च के रूप में 6,000 और 5,000 की राशी जमा कराई इसके अस्पताल प्रबंदन ने पैसे ना होने के कारण मरीज को डिस्चार्ज करने की बात कही और 11,270 रुपे का बिल थमा दिया साथी अस्पताल ने फाइल भी नहीं दी आरोप है कि जब मरीज को लेकर अस्पताल से जाने लगे तो बुजर्ग मरीज को पलंग से बान कर इंशानियत को शर्मशार कर दिया साजापूर से ब्यूरो रिपोर्ट